Beti Bachao Beti Padhao और सर्व शिक्षा अभियान को लक्षित कर निर्मित निर्माता Manish Kumar और निर्देशक अविनाश धयानी की फिल्म phooli अब Bihar Jharkhand के सिनेमा घरों में भी Release होगी। ये फिल्म बिहार और झारखंड के सिनेमा घरों में 14 जून को Release हो रही है। फिल्म का प्रदर्शन पटना, रांची, जमशेदपुर सहित दोनों राज्यों के प्रमुख सिनेमा घरों में होगा। इसकी जानकारी फिल्म के निर्माता Manish Kumar ने खुद दी है। उन्होंने बताया कि यूं तो हमारी फिल्म 7 जून 2024 को Release हो चुकी है, लेकिन अब हम इसे अपने होम टाउन में Release कर रहे हैं। उम्मीद है कि दर्शकों को हमारी ये पेशकश पसंद आएगी। उन्होंने बताया कि ये फिल्म सच्ची घटना से प्रेरित है, इसीलिए उम्मीद है कि Bihar Jharkhand के दर्शकों का भी हमारी फिल्म खूब मनोरंजन करेगी। विदित हो कि फिल्म निर्माता Manish Kumar का जन्म ग्राम बीरोपुर, पोस्ट नेनहा, हाजीपुर, वैशाली, बिहार में हुआ और उन्होंने जमशेदपुर झारखंड में अपना कार्यस्थल बनाया और वहीं से ये शानदार और बेहद प्यारी फिल्म phooli लेकर आए हैं। उनकी ये फिल्म बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ के नारे को भी काफी बुलंद करती है। मालूम हो कि जमशेदपुर के सफल व्यापारी Manish Kumar विगत कई वर्षों से फिल्म इंडस्ट्री से जुड़े हुए हैं। वहीं Manish Kumar ने अपनी फिल्म को लेकर कहा कि phooli जैसी फिल्में हिंदुस्तान में बननी चाहिए जो बेटियों के विकास और महिलाओं के उत्थान के विषय पर बात करें। निर्देशक अविनाश धयानी के साथ हम पिछले डेढ़ साल से ये फिल्म बना रहे थे। 7 जून 2024 को ये फिल्म सिनेमाघरों में Release हुई है, जिसको ऑडियंस द्वारा बहुत ही अच्छा रिस्पॉन्स मिल रहा है। इसको ध्यान में रखकर हम अपनी सरजमी पर भी इसे Release कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि मुझे अपने गुरुजनों से जो शिक्षा मिली है, उस नजरिए से मैं Bollywood की मसाला फिल्मों से जुड़ नहीं पा रहा था। अब तक मैं ऐसी फिल्म की कहानी की तलाश में था जो एक संदेश भी देती हो और जिससे हर आम आदमी कनेक्ट कर सके। उन्होंने कहा कि एक बार मेरे मित्र अविनाश धयानी ने जब ये सब्जेक्ट सुनाया तो phooli की स्टोरी लाइन से मैं मन मस्तिष्क से जुड़ गया। बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ और सर्व शिक्षा अभियान की बात करने वाले इस सिनेमा को प्रोड्यूस करने के लिए मैं तैयार हुआ। उत्तराखंड में इसकी शूटिंग हुई और वहीं के स्थानीय बच्चों को कास्ट किया गया। अब मैं phooli को लेकर अधिक उत्साहित हूं कि अब ये फिल्म मेरे होम टाउन में लगने जा रही है, तो मैं दर्शकों से अपील करूंगा कि इसे यहाँ भी वैसा ही प्यार दें जैसा इसे भारत भर में मिला है। आपको बता दें, पद्मा सिद्धि फिल्म्स और ड्रीम स्काई क्रिएशन के बैनर तले बनी फिल्म phooli में अविनाश धयानी, रिया बल्लूनी, सुरुचि सकलानी, प्रिंस जुयाल, ऋषि राज भट्ट जैसे कलाकारों ने अभिनय किया है। तो आपको कैसी लगी ये फिल्म हमें कमेंट कर जरूर बताएं। अभी के लिए इतना ही। Bureau report, Bihar update.